One-Stop Law में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम Flipkart के बारे में बात करने वाले हैं। एक शख्स फारूक जो तेलंगाना का रेजिडेंट है, उन्होंने अप्रैल 2021 में सनफ्लावर ऑयल Flipkart के प्लेटफॉर्म से ख़रीदा था। Flipkart के प्लेटफॉर्म पे इस तेल का प्राइस दो सौ रुपये का था, मगर जब डिलीवरी हुई और फारूक के हाथ में ये तेल का पैकेट आया, तब उन्होंने देखा कि थोड़ी सी छेड़खानी हुई थी MRP के साथ। वहाँ पे हल्के से दिख रहा था कि MRP एक्चुअली एक सौ सत्तर रुपये की थी। ये शख्स ने तुरंत तेलंगाना के कंज्यूमर कोर्ट में केस दाखिल किया। केस दाखिल करने पे वो जीत भी गया। Flipkart को दंड गिरी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की। दिलचस्प की बात जो है कि Flipkart ने जो आर्ग्यूमेंट रखा कंज्यूमर कोर्ट के सामने, वो आर्ग्यूमेंट कुछ अलग ही था। उन्होंने कहा कि उनका कोई लेना देना नहीं है कंज्यूमर के साथ, जो प्रोडक्ट सेलर डालता है उनके वेबसाइट पे, उनका उसके ऊपर कोई काबू नहीं है और उनकी जिम्मेदारी नहीं है ये देखने की कि MRP पे छेड़छाड़ी हुई है कि नहीं। ये सब बोलने के बावजूद उन्होंने ये भी कहा कि छेड़छाड़ी उनके डिलीवरी रिप्रेजेंटेटिव से तो नहीं हुई है और उनके डिलीवरी रिप्रेजेंटेटिव को वो पैकेट हाथ में भी नहीं मिला, बस एक पैकेज बॉक्स में मिला और after sale service directly seller के साथ होता है। उन्होंने और भी आर्ग्यूमेंट्स रखे, जैसे कि उन्होंने अदालत को बताया कि उन्होंने ये सेलर को ब्लैकलिस्ट कर दिया है, मगर ये सब सुनने के बाद तेलंगाना स्टेट कंज्यूमर कोर्ट ने क्या कहा कि भाई ऐसे आप जिम्मेदारी को मिटा नहीं सकते हो, अगर आपके प्लेटफॉर्म पे है तो आपकी निगरानी पे हुआ, हुआ है और आपको उसके लिए दंड लेना ही पड़ेगा।